हाय एवरीवन, आज इस वीडियो का अंदर अपन Purchase Order कैसा बनाता है, Purchase Order बनाने के बाद उसका GRN कैसा लेता है वो चीज़ देखेंगे। अपने को पर, एक्चुअली अपने को Purchase Order बनाने के लिए एक टी कोड होता है M E twenty one N, GRN करने के लिए और एक टी कोड होता है MIGO। ये दोनों टी कोड का प्रोसेस आज इस वीडियो का अंदर देखेंगे। Purchase Order क्रिएट करने के लिए T code M E twenty one N enter करने के बाद अपने को ऐसा एक इंटरफेस खुलेगा। ये जो बॉक्स, जो पहली बॉक्स दिख रहा है, अपने को इधर ऑर्डर टाइप डालना पड़ता। ऑर्डर टाइप अपने को Purchase Order बनाने के लिए एनबी स्टैंडर्ड PO करके रहेगा। ये स्टैंडर्ड Purchase Order है। हर एक SAP का अंदर ये स्टैंडर्ड ऑर्डर Purchase Order बनाने के लिए स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट टाइप है। अगर आपको कस्टमाइज्ड डॉक्यूमेंट टाइप है तो वो आप कस्टमाइज्ड डॉक्यूमेंट भी सेलेक्ट कर सकता है। उसके बाद आपका वेंडर डिटेल्स डालना पड़ेगा। जो आपको मटेरियल किसी, किस वेंडर से खरीदना चाहता है उस वेंडर का डिटेल्स आप इधर डालना पड़ेगा। उसके बाद आपका कंपनी का परचेज ऑर्गेनाइजेशन डालना पड़ेगा ऑर्गेनाइजेशन डेटा टैब का अंदर। अभी जो इधर टैब्स दिख रहा है, delivery, invoice, condition, text, address जो टैब्स है उसमें ऑर्गेनाइजेशन डेटा टैब का अंदर ये तीनों चीज डालना पड़ेगा आपको। Purchase organisation, purchase group and company code का ये तीन चीज डाल के एंटर कर दो। एंटर करे तो इधर अपना जो करेंसी आ गया है, SAP का अंदर बाय डिफॉल्ट करेंसी है मेरा इंडियन रुपी से आईएनआर करके आ रहा है। अगर आपका कंट्री का हिसाब से आपका करेंसी रहेगा। अभी अपने तीन चीज सेलेक्ट किया, ऑर्डर टाइप, वेंडर डेट और जो ऑर्गेनाइजेशन डेटा का डिटेल्स डाला है। और आपको एड्रेस डालना और कुछ डिटेल्स चेंज करना इधर है तो आप चेंज कर, चेंज मैनुअली भी चेंज कर सकता है। अगर टेक्स्ट कुछ इंस्ट्रक्शन देना है तो इधर टेक्स्ट का अंदर जाके आप इंस्ट्रक्शन भी देख सकता है। इधर जो भी डिटेल्स देता है ये कंप्लीट Purchase Order को अप्लीकेबल रहेगा। उसके बाद एक क्लोज कर दो। अभी मैं वेंडर से दो मटेरियल खरीदना चाहता हूँ, उसके लिए मेरे को मटेरियल डिटेल्स, ये मटेरियल टैब का अंदर जो सेल्स दिख रहा है वो मटेरियल्स का अंदर मटेरियल नंबर्स डालना पड़ेगा आपको। डिस्क्रिप्शन नहीं लिखना है, जस्ट मटेरियल नंबर्स डालना है। मेरा दो मटेरियल कोड्स है, मैंने मटेरियल कोड्स डाला हूँ। उसके बाद जितना क्वांटिटी खरीदना चाहता हूँ मैं, एक को हंड्रेड, एक को टू हंड्रेड करके दे रहा हूँ। उसके बाद डिलीवरी डेट, मैं कौन सा डेट में डिलीवरी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अगर मैं Purchase Order तीस को बना रहा है तो उसके बाद अगर पाँच दिन चाहिए, छह दिन चाहिए, अगर सेम डेट में चाहिए, वो डिटेल्स डालना पड़ेगा आपको। अब अगर नहीं डाले तो डेट ऑटोमेटिकली जो Purchase Order का डेट है वही डेट ले लेगा। उसके बाद अब कौन सा प्लांट का अंदर मटेरियल खरीदना चाहता है वो प्लांट का डिटेल्स डालना है। ये तीन चीज अपने को मैंडेटरी डालने का। उसके बाद एंटर कर दो। एंटर करे तो अपने को एक प्राइस, डिस्क्रिप्शन, अगर स्टोरेज लोकेशन वगैरह बाय डिफॉल्ट आ रहा है। ये डिटेल्स अपना मास्टर डेटा, जो मास्टर डेटा से उससे बाय डिफॉल्ट आ जाता है। उसके बाद अब नीचे देखे तो ये मटेरियल टैब का अंदर अपने को मटेरियल डिटेल्स दिख रहा है। ये जो रिकेट डेटॉल फाइव लीटर्स का वन का डिटेल्स दिख रहा है, ये सिर्फ एक ही मटेरियल का डिटेल्स है। अगर क्वांटिटीज में गए तो आपको पता चल जाता है मैंने Purchase Order क्वांटिटी हंड्रेड किया है, उसका वेट है फाइव हंड्रेड के जी से, नेट वेट ट्वेंटी फाइव, एक मटेरियल एक, एक का, अगर ग्रॉस वेट ट्वेंटी फाइव, ऐसा मैंने जो मटेरियल डाटा का अंदर जो डिटेल्स दिया उसके हिसाब से इधर कैप्चर होता है। ये सिर्फ जो नीचे डिटेल्स है सिर्फ एक ही मटेरियल का दिखाई देता है। अगर क्वांटिटी टैब का अंदर आके मैं इधर सेकंड दूसरी मटेरियल सिलेक्ट किए तो SAP water bottle by default उसका मैंने कितना ऑर्डर क्वांटिटी कर रहा हूँ, ये वाटर बॉटल है लीटर्स में दिखाई दे रहा। उसके बाद नेट वेट 25 25 करके आ रहा है। मैंने मास्टर SAP का मास्टर डेटा के अंदर जो डिटेल्स डाला हो वो डिटेल्स बाय डिफॉल्ट इधर आ रहा है। उसके बाद अपने को ये सब डिटेल्स डालने के बाद अपने को इधर चेक आइकॉन करके एक है, इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करें तो इधर no message issued during check करके आ रहा है। अगर एरर आता है, अगर कुछ एरर आता है तो इधर रेड कलर में आता है, अपने को कुछ पता चल जाता है रेड कलर में ये एरर है करके। अगर अपने को उस एरर का हिसाब से अपना सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा। अगर इस PO के अंदर कुछ भी एरर नहीं है। अभी मैं सेव कर रहा हूँ। सेव किए तो एक Purchase Order नंबर इधर आता है। ये Purchase Order नंबर सेव करके ये Purchase Order नंबर में अगर कुछ चेंजेस करना, आपको कुछ गलत डाला है, तब अपने को M E twenty two N का अंदर जाना पड़ेगा। M E twenty two N का अंदर जाके M E twenty two N का अंदर जाने के बाद अब मुझे दूसरा कभी पहले का जो PO बनाया वो PO दिख रहा है। अभी मेरे को जो PO बनाया वो PO ओपन करना है। ओपन करना है तो मेरे को Purchase Order data का अंदर जाके इधर Purchase Order करके ना एक इसका ऊपर क्लिक करके भी इधर Purchase Order नंबर डाल के एंटर कर सकता है। अभी ये ओपन हो गया। इधर आपको जो एडिट का सिंबल जो पेंसिल का जैसा दिख रहा है उसके बगल में ऑर्डर अदर Purchase Order करके, नहीं तो शॉर्टकट शिफ्ट एफ फाइव है, उसके ऊपर क्लिक करके भी इधर नंबर डाल के एंटर करें तो Purchase Order ओपन होता है। अगर कुछ चेंजेस करना, मैंने 100 किया था, 120 करना है इसको, मैंने 120 कर दिया, 120 करके इसको अगर कुछ 250 करना है मुझे, 250 कर दिया, ये चेंजेस करके सेव कर रहा हूँ। ये Purchase Order चेंजेस का साथ सेव हो गया है। अभी, अभी ये, ये मटेरियल, ये Purchase Order अपन वेंडर का साथ शेयर करने के बाद वो मटेरियल अपने को डिलीवरी करेगा। डिलीवरी करने के बाद अपने को GRN लेना पड़ता है। अगर GRN लेना बोलने तो टी कोड होता है slash N M I G O, slash N तो कॉमन होता है, एक्चुअल टी कोड है MIGO. MIGO एंटर करने के बाद अपने को ऐसा इंटरफेस एक ओपन होता है। अपने को इधर प्लांट दिख रहा है, इधर goods receipt, other Purchase Order, इधर मूवमेंट टाइप्स वगैरह दिख रहा है, जनरल, वेंडर, ऐसा डिटेल्स अपने को दिखाई दे रहा। अगर अपने को गुड्स रिसिप्ट करना है तो गुड्स रिसिप्ट ही रहना, अगर कुछ चेंजेस है तो आप इधर ड्रॉप डाउन में क्लिक करें तो अपने को इधर कुछ कुछ लिस्ट आता है, उसके हिसाब से अपन सेलेक्ट करना। अपन अपने को गुड्स रिसिप्ट करना है तो गुड्स रिसिप्ट ही सेलेक्ट कर रहा हूँ। डॉक्यूमेंट, कौन सा डॉक्यूमेंट का थ्रू, रेफरेंस डॉक्यूमेंट, कौन सा डॉक्यूमेंट का थ्रू अपन GRN कर रहा है वो सिलेक्ट करना। मेरे GRN इतना डॉक्यूमेंट का थ्रू अपन GRN कर सकता है। एक inbound delivery, material document, order, other, outbound delivery, purchase order, reservation, transport, transport ID code, इतना सारा GRN अपन कर सकते हैं। अपन किसका थ्रू GRN करने वाला है? Purchase Order का थ्रू GRN करने वाला है। Purchase Order का थ्रू GRN कर रहा हूँ। अगर आई प्लांट डालना है तो डालो, ये मैंडेटरी नहीं है। अगर ब्लैंक छोड़ना है तो निकाल भी सकते हैं। अगर प्लांट डालना है तो पर्टिकुलर प्लांट का GRN होता है। अगर मूवमेंट टाइप होता है 101, ये बाय डिफॉल्ट आ जाता है अपने को। GRN करने का, Purchase Order का थ्रू GRN करने का टी कोड होता है 101। ये करने के बाद, ये सब चीजें सिलेक्ट करने के बाद अपने को इधर Purchase Order नंबर डालना पड़ेगा। इधर जो डॉक्यूमेंट नंबर डालने का जो एम्प्टी बॉक्स दिख रहा है उसके अंदर नंबर डाल के एंटर करो। एंटर करे तो अपने को जो मटेरियल जो Purchase Order का अंदर जो मटेरियल अपने अपन दिया है वो डिटेल्स आ गया है। इधर एक 120 है, एक 250 है। अपन Purchase Order पहले 100 को बनाया था, एक 200 को बनाया था, उसके बाद अपन जाके चेंजेस किया था 120 और 250। अगर उसका हिसाब से ही अपने को 120 और 250 आ गया है। अपने को अभी, अभी GRN करना है। अपने को वेंडर कुछ एक मटेरियल कंप्लीट डिलीवरी दिया, एक 120 वाला जो है कंप्लीट डिलीवरी दिया। अगर 250 वाला है 100 क्वांटिटी डिलीवरी दिया, बैलेंस क्वांटिटी बाद में देता हूँ बोल के बोला है। तब अपन क्या करना है, अभी इसको 100 GRN लेना है, 120 को 120 GRN लेना है, 250 को 100 GRN लेना है। अभी मैं मटेरियल 1 का ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। मटेरियल 1 का ऊपर क्लिक करे तो अपने को इधर कुछ टैब्स ओपन हो गया है।
मटेरियल डाटा का, मटेरियल का ऊपर टैब का ऊपर क्लिक करके देखिए डिटेल्स बराबर आया है नहीं आया। अभी क्वांटिटी का टैब का अंदर जाना है, अपने को कंप्लीट GRN लेना है, इसका कंप्लीट GRN 120। वेयर किधर लेना है, अगर मूवमेंट टाइप 101 INHY plant का अंदर लेना है। अगर प्लांट तो चेंज नहीं कर सकता है क्योंकि Purchase Order INHY का अंदर बनाया है तो INHY ही रहेगा। स्टोरेज लोकेशन, आप कौन सा स्टोरेज लोकेशन में GRN लेना चाहता है और डिटेल्स डालना है अपने को। मेरा स्टोरेज लोकेशन है RBFG, RBFG डाल रहा हूँ। RBFG स्टोरेज लोकेशन का अंदर मेरे को GRN लेना है। गुड्स रिसिप्ट कौन ले रहा है उसका नाम डाल दो। मेरे, मैंने तो मेरा नाम डाल रहा है। ये जो भी इधर डाल रहा है मटेरियल के लिए होता है एप्लीकेबल। जो ऊपर का अंदर जो डालता है हेडर टेक्स्ट में, इधर मैं डाल रहा हूँ गाड़ी का नंबर डा, डाल रहा हूँ। मैंने गाड़ी का नंबर डाला हूँ। ये गाड़ी का नंबर जो होता है टू मटेरियल्स के लिए एप्लीकेबल होता है। टू मटेरियल्स जो GRN लेना चाहता है ये इस गाड़ी का अंदर आ गया हेडर टेक्स्ट में। अगर नहीं तो आप ट्रांसपोर्ट डिटेल्स डाल, डाल सकते हैं, ट्रांसपोर्ट का नाम डाल सकते हैं, नहीं तो एलआर नंबर डाल सकता है। इधर बिल ऑफ लैडिंग में आप इनवॉइस नंबर डालो 1456 इनवॉइस नंबर। अब जो जी आर जी आर स्लिप में एल आर, एल आर जो नंबर डाल रहा हूँ गाड़ी का लॉरी रिसिप्ट होता है और उसका नंबर डाल रहा हूँ। अगर आपको आपका हिसाब से डाल सकता है, यही मैंडेटरी इधर ही एलआर नंबर डालना, इधर ही व्हीकल नंबर डालना, ऐसा कुछ नहीं है, आपका हिसाब से आप डाल सकता है। अनलोडिंग पॉइंट, अगर आपका वेयरहाउस का अंदर मटेरियल आप रिसीव करने का टाइम पे कौन सा पॉइंट में अनलोड हो गया है वो डाल सकता है, क्योंकि आप कुछ बाद में चेक करना है तो आपको ये डॉक का नंबर देके आप सीसी फुटेज चेक करना है तो चेक कर सकता है, कुछ स्टॉक का अंदर प्लस माइनस आप गलती से लिए तो। अगर Purchase Order data, Purchase Order का डिटेल्स दिखाई देगा। पार्टनर फंक्शंस में वेंडर, जो वेंडर सप्लाई कर रहा है उसका डिटेल्स दिखाई देगा। ये बैच फंक्शन है, आपको बैच डालना पड़ेगा। अगर बैच नहीं डाला तो बाय डिफॉल्ट बैच आ जाता है। अपने को फिजिकली बैच देख के वो बैच डालना पड़ेगा। मैंने बैच डाल दिया, अभी चेक कर रहा हूँ। चेक कर दे तो कुछ एरर नहीं आ रहा था ये मटेरियल के लिए। अभी जाके मैंने इधर ओके कर देता हूँ, नहीं तो आप इधर भी ओके कर सकता है। इधर वो आइटम ओके करके है ना, इसको भी टिक कर सकता है, नहीं तो इधर जाके भी टिक कर सकता है। करके ओके कर रहा हूँ। ऑलरेडी जो बैच का स्टॉक है मेरा सिस्टम का अंदर ऑलरेडी है, उसके लिए वो दिखाई दे रहा है। अगर अपने को सेकंड मटेरियल का हंड्रेड GRN लेना, पार्शियल GRN लेना, उसके बाद उसके लिए अपने को सेकंड लाइन सेलेक्ट करने पड़ेगा। क्लिक करने के बाद सेम मटेरियल डिटेल्स आएगा, क्वांटिटी जो इधर क्वांटिटी है 250 को आप 100 कर दो। उसके बाद नीचे टैब का अंदर भी आके उसको भी 100 कर दो।
वेयर टैब में जाओ, स्टोरेज लोकेशन डालो, इसका पहला R, R B F G डालता, अभी ट्रिपल जीरो वन डाला। बैच का जाके मैं बैच मैनुअली, मैनुअली डालना नहीं चाहता हूँ, और बाय डिफॉल्ट आना चाहिए इस मटेरियल के लिए। मैं चेक कर रहा हूँ अभी, चेक करे तो अपने को बैच ऑटोमेटिक जनरेट हो रहा है। क्रिएटिंग बैच करके कुछ सीरियल नंबर आ रहा है, देखिए 602, 602 इधर आ गया है। ये बाय डिफॉल्ट बैच आता है, और अगर आप बैच नहीं डाले तो। अभी पोस्ट का ऊपर क्लिक कर सकता है आप, ये अपने को GRN नंबर इधर दिखाई दे रहा। अगर सेम डिटेल्स अपने को Purchase Order का अंदर भी जाके चेक कर सकता है, M E twenty two N का अंदर जाके, नहीं तो M E twenty three N का अंदर जाओ। अभी चेंजेस के लिए M E twenty two N बोला है ना, M, M E twenty three N का अंदर जाके एंटर कर दो। एंटर करके आपका अदर Purchase Order का ऊपर क्लिक करके फिर से Purchase Order नंबर दे देना आपका। अभी इधर देखिए अपने को 120 250 क्वांटिटी का स्टेटस, इधर स्टेटस में जाके आप स्टेटस चेक कर सकता है। आपका डिलीवर्ड क्वांटिटी है, टोटल ऑर्डर क्वांटिटी अपन कितना किया था 120 और 250 दोनों मिला के 370 हो रहा है। डिलीवर्ड कितना हुआ 220 हुआ। स्टिल टू डिलीवर बैलेंस कितना है 150 है। ये PO का स्टेटस का अंदर PO स्टेटस दिखाई देता है। अगर आप नीचे आ गए तो इधर अपने को एक मटेरियल नंबर सिलेक्ट किया, Purchase Order हिस्ट्री का अंदर गया है तो ये पर्टिकुलर मटेरियल का 120 का GRN हुआ, इतना GRN नंबर है, उसका अमाउंट बन रहा है इतना है। और सेकंड मटेरियल का 100 क्वांटिटी डिलीवरी हुआ, उसका अमाउंट बन रहा है 10,000। मैंने तो वैल्यू अच्छा खासा ही डाल दिया, इसलिए वैल्यू का बहुत बड़ा नंबर दिख रहा है आपको, इतना वैल्यू का डाला है। ये Purchase Order और GRN लेने का प्रोसेस है। ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट कर दो। ऐसा वीडियोस के लिए आप नोटिफिकेशन ऑन में रखना। Thanks for watching.